हेलो फ्रेंड, मैं हूँ सोनल। Sonals Recipe में आप सबका स्वागत है। तो फ्रेंड्स, इस तरह आज हम बनाएंगे lapsi halwa. देखिए बिल्कुल खिला खिला बना है और इसको मैंने बिल्कुल कम घी में बनाया है। तो फ्रेंड्स चलिए मेरे ट्रिक जानने के लिए जल्दी से recipe की तरफ चलते हैं। यहाँ पर मैंने लिया है सौंफ, दो बड़े चम्मच ली है। सूखा नारियल इस तरह पीसेस में काट लिया है। इस तरह से हमें लंबे लंबे पीसेस में काट कर लेना है। काजू को भी मैंने बड़े बड़े पीसेस में काट लिया है। बादाम को भी बड़े पीसेस में काट लिया है इस तरह से। आप किशमिश भी डाल सकते हैं। यहाँ पर लिया है गुड़, 275 ग्राम मैंने गुड़ लिया है और 4 चम्मच शुद्ध देसी घी लिया है। 300 ग्राम दलिया लिया है। दलिया के हिसाब से आप 300 ग्राम गुड़ भी यूज़ कर सकते हैं। ये देखिए दलिया इस तरह का होना चाहिए, गेहूं का दलिया है ये। और यहाँ पर मैंने लिया है पानी, 1 लीटर पानी लिया है 300 ग्राम दलिए के लिए। तो पानी सबसे पहले उबलने रख देंगे और दूसरी साइड पे कढ़ाई गर्म होने के लिए रख देंगे। कढ़ाई में डाल देंगे 2 चम्मच शुद्ध देसी घी और 2 चम्मच हमें बचा के रखना है, बाद में यूज़ करेंगे। 2 चम्मच घी में हमें दलिया डालना है। घी हल्का सा गर्म हो जाए तब उसमें दलिया डालें और इसको कंटिन्यूअस हिलाते रहना है इस तरह से। घी के साथ इसको पूरा मिक्स कर लेना है और भून लेना है अच्छे से। भुनने के बाद इसका कलर चेंज होते हुए दिखेगा। ये देखिए मेरा कलर चेंज हो गया है, मेरे दलिया का कलर गोल्डन ब्राउन कलर हो गया है और इसका खुशबू भी पूरे घर में फैल चुका है। बहुत अच्छी खुशबू आ रही है दलिया भुनने की। इसको कंटिन्यूअस हिलाते रहना है, नहीं तो ये जल सकता है। जलने के बाद हमारा lapsi halwa कड़वा कड़वा लगेगा, तो इसको कंटिन्यूअस हिलाते हिलाते गोल्डन ब्राउन होने तक सेकना है। ये देखिए गोल्डन ब्राउन हो गया। अभी इसमें जाएगा सौंफ। सौंफ को हल्का सा 30 मिनट के लिए भून लेना है, 30 सेकंड के लिए सॉरी। इसमें डालेंगे बादाम, काजू और जाएगा कोकोनट के स्लाइसेस। इन सबको सिर्फ 30 सेकेंड हमें भूनना है, ज़्यादा भी भूनने की ज़रूरत नहीं है। सिर्फ इसका कच्चापन हटाने के लिए हमें इसको भून लेना है अच्छे से।
ये देखिए 30 सेकेंड हो गए, मैंने इसको अच्छे से भून लिया है इसके साथ। और इसमें जाएगा उबला हुआ पानी। देखिए हमारा पानी भी अच्छी तरह उबल चुका है। पानी को उठाएंगे और जो हमारा रोस्टेड दलिया है उसमें डाल देंगे। ध्यान से डालना है, कहीं जले ना। तो पानी थोड़ा थोड़ा करके डालना है, एक साथ डालोगे तो उबलते टाइम वो ऊपर इधर उधर छींटे उड़ती है। तो हमें थोड़ा थोड़ा करके पानी ऐड करना है। पूरा एक लीटर पानी मुझे 300 ग्राम दलिए को लगा है। तो मैं इसको अभी मिक्स करूँगी और इसको हिलाते हिलाते हमें अच्छे से पका लेना है। ये देखिए बहुत सारी सौंफ हमने यूज़ की है। ट्रेडिशनल स्टाइल से हम दलिया बना रहे हैं तो इस ट्रेडिशनल स्टाइल से ही होना चाहिए ना, तो इसलिए मैंने इसमें ज़्यादा सौंफ मिक्स की है। सौंफ से इसको बहुत अच्छा स्वाद आता है। और ये जो साइड में लगा हुआ जो दलिया है, मतलब किनारों पे लटका हुआ, उसको भी बीच बीच में डालना है कलची की सहायता से, नहीं तो वो साइड वाला कच्चा रह जाता है और अंदर वाला पक जाता है। तो इसको हमेशा ऊपर और नीचे करके अच्छे से पका लेना है। ऐसा करने से हमारा दलिया, दलिए का एक एक दाना अच्छे से पक जाता है और अच्छे से फूल जाता है। ये देखिए हमारा दलिए का पानी पूरा सूख चुका है और ये हल्का ड्राई हो रहा है। तो अभी चेक कर लेंगे हम इसको, ये पका है कि नहीं। देखिए हमारा दलिया अच्छे से फूल गया है और 95% ये पक चुका है। पकने के बाद इसमें जाएगा गुड़। गुड़ को यहाँ पर मैं दो बैचेस में ऐड करने जा रही हूँ और इसको स्प्रेड करके ही ऐड करना है, तो इसको मिक्स करने में ज़्यादा दिक्कत नहीं होगा। तो मैं यहाँ पर एक बैच में नहीं डाल दिया है, तो इसको अभी थोड़ा मिक्स कर लूँगी हल्का सा, और अभी दूसरा बैच इसमें ऐड करूँगी। ऐसा स्प्रेड करके डालने से इसको हिलाने की ज़्यादा मेहनत नहीं लेनी पड़ती, ये इजीली मिक्स हो जाता है। तो मैंने अभी गैस मेरा तो मीडियम है, मीडियम फ्लेम पे मैं इसको पका रही हूँ। अभी गुड़ को भी थोड़ा बहुत पानी छूटेगा तो इसमें ये 5% जो बचा है पकने का वो पक जाएगा अच्छे से। तो इसको अच्छे से मिला लेना है, पूरा ये ब्राउन दिखना चाहिए, बिल्कुल ट्रेडिशनल स्टाइल से। मतलब जो ट्रेडिशनल lapsi halwa होता है ब्राउन कलर का होता है, उसी तरह हमारा हलवा बनेगा। और हमारे हलवे का दाना दाना भी एक अलग अलग बनेगा और फूला फूला नज़र आएगा। इसके लिए भी एक खास ट्रिक है, वो भी मैं आपके साथ शेयर करूंगी। लेकिन अभी हमें गुड़ इसमें अच्छे से मिक्स कर लेना है, पूरा मेल्ट होने तक इसको हिलाना है। ये देखिए हमारा गुड़ अच्छे से मिक्स हो गया है।
अब बारी है इसमें घी डालने की। जो घी हमने दो चम्मच बचा के रखा था वो इसमें पूरा का पूरा ऐड कर देना है। घी डालने से होता ये है कि इसका जो दाना दाना है वो चिपका चिपका सा नज़र नहीं आता, अलग अलग हो जाता है। तो इसको घी को अच्छे से lapsi halwa में मिक्स कर लेना है। घी से इसको अच्छे से स्वाद भी आता है, इसकी खुशबू बहुत अच्छी है। घी को पूरी अच्छी तरह, ये देखिए हमने घी पूरी तरह से मिला लिया है। अब इसको गैस ऑफ कर देंगे और इस पर एक टाइट ढक्कन से कवर कर देंगे आधे घंटे के लिए। मैंने यहाँ पर एक प्लेट से कवर कर दिया है। हमें आधे घंटे के लिए इसको ऐसे ही बंद गैस करके छोड़ देना है। आधे घंटे बाद देखिए मैं इसका ढक्कन हटा रही हूँ और देखिए हमारा lapsi halwa बिल्कुल बनकर रेडी है। ये देखिए मैं आपको पूरा का पूरा नज़दीक से दिखा रही हूँ। इसका दाना दाना बिल्कुल चिपका चिपका सा नज़र नहीं आ रहा है, पूरा फूल चुका है और दाना दाना इसका सेपरेट हो रहा है। ये देखिए जैसे हमारी ट्रेडिशनल स्टाइल से lapsi halwa बनाते हैं उसी तरह से हमारा lapsi lapsi halwa बनकर रेडी हो गया। अभी मैं इसको एक बॉल में सर्व करने जा रही हूँ। ये देखिए है ना, इसका दाना दाना बिल्कुल अलग हो रहा है। तो ये दाना दाना अलग होने के लिए लोग कई सारा घी इसमें डाल देते हैं, लेकिन देखिए मैंने सिर्फ चार चम्मच घी से इसको पूरा बनाया है और ये दिखने में भी कितना टेम्पटिंग और माउथ वाटरिंग लग रहा है और खाने में भी उतना ही यम्मी है। मेरे घर में पूरी lapsi halwa की खुशबू फैल चुकी है। तो फ्रेंड्स देखिए हमारे काजू बादाम सब अच्छे से दिख रहे हैं और इसको एक अलग से टेक्सचर भी आया है। ये देखिए मैं थोड़ा नज़दीक से दिखा रही हूँ। देखिए है ना, इसका पूरा दाना दाना अलग लग रहा है, बिल्कुल जैसे ट्रेडिशनल स्टाइल से बनाते उसी तरह हमारी lapsi बनकर रेडी हो गई है। तो अभी मैं इसको ड्राई फ्रूट से गार्निश करूँगी। तो फ्रेंड्स आपको मेरी ये recipe कैसी लगी ये मुझे कमेंट बॉक्स में लिखना ना भूले और मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले। तो फ्रेंड्स चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट recipe के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।